जनपत बहराईज के रीसिया इलाके की रहने वाली एक नाबालिक लड़की के साथ भाजपा नेता समेथ उसके सहयोगी ने गएंगरेप की वारदात को अंजाम दिया है बहराईज के सांसत अक्षेबर लाल गोंड की दर्वाजे पर पहुंची नाबालिक यूबती ने रोते हुए भाजपा नेताओं पर कई तरह के गंभीर आरोप लगाए है यूबती का यह आरोप है कि बहराईज के भाजपा नगर उपाध्यक्षु हरी गुपता एवं उसके सहयोगी पबन पाल ने मिलकर एक मामले में मदद करने का भरोसा दे कर दुसकर में किया था जब यूबती ने इसका विरोध किया तो भाजपा नेताओं उसके सहयोगी ने उसे एवं उसके परिवार को जान से मार देने की धमकी दी और कहा कि अगर कहीं इस घटना का जिक्र सार्वजने किया तो पूरे परिवार की हत्या कर दी जाएगी पिड़ता का यह भी आरोप है कि गंगरेप की घटना के बाद वह लगतार अपने परिजनों के साथ मुकदमा दर्ज करवान एवं न्याय पाने के लिए स्थानी थाने का चक्कर लगाती रही लेकिन भाजपान नेताओं के दवाव में किसी भी पुलिस कर्मी ने उसकी एक न सुनी थक हारकर पिड़ता अपने परिजनों के साथ लखनाओ किस्टनाओ अगर अपनी रिस्तिदार के घर पहुची पिर्टा का कहना है कि अपने रिष्टिदार के साथ जब लखनाओ कुमिशनर के पास पहुंची तब अभयुकतों के खिलाप मुकदमा दर्ज किये जाने का आदेश हुआ और 1 जून 2022 को किष्णा नगर थाने में मुकदमा दर्ज किया गया था। सांसत के चौगट पर पहुँची पिर्टा ने रो रो करिया आरोप लगाया कि भाजपा नेताओं के दबाव में आरोपियों की गिरफतारी नहीं की जा रही है और ना ही मामले की सही से जाんस की जार रही है। पिड़ता का यह भी आरोप है कि मामले को सुलह करने के लिए पुलिस ने पिड़ता की पिड़ता एवम उसके दो भाईयों के उपर फरजी तरीके जवरजस्ती मुकदमा दर्श कर दिया ताकि अपने परजनों को बचाने के लिए पिड़ता अपना मुकदमा वापस ले ले रोती बिलगती पिड़ता असांसत अक्षवर लाल गौण एबम MLC प्रग्यात्रिपाटी से मिली और हाथ जोड़ कर न्याई की कुहर लगाए पिड़ता का आरोप है कि भाजपा नगरुपादक्च हरीगुपता बेहत दबंग और सरकस किस्मक आदमी है हरीगुपता ने अपने सहयोगी पवनलाल के साथ मिलकर नसे की गोली खिलाकर नावालिक के साथ कई बार दुराचार किया जब नावालिक ने इसका विरोध किया तो उसे जान से मार देने की धम की दी गए इस मामले में पुलिस की सनलिपता भी बेहत करीश से नजर आ रही है वज़ा यह है कि पिड़ता के पिता एवं भाईयों के उपर दर्श किये गए फरजी मुकदमे में गिरफतारी को लेकर रोडवेच चौकी इंचार्ज विनो सिंग ने सहनवाश पुर के ग्राम प्रधान अनिल निसाद को भद्धी भद्य गालियां एवं पुलिसिया रॉब दिखाते हुए फरजी मुकदमे में जेल भेजने की धम की दी थी हलकी गालिबाज दरोगा का ओडियो वारन होने के बाद स्पी ने उसे निलंबित कर दिया बताया जा रहा है कि भाजपा नेता को बचाने के लिए दरोगा के दारा बहुत ही साती धंग से पिड़ता के परजनों के खिलाब मुकदमा दर्ज करके फसाने का प्रयास किया जा रहा है कि भाजपा नेताओं के दबाव की वज़े से पुलिस गैंग रेप के आरोपी नगर उपाधक एवां उसके सहयोगी को ग्रफतार नहीं कर पा रही है जाना नीलम्पाल किया ख़ता हो यहाप मेरे साथ बलतकार हुआ है मैं यह प्रयाग्यमान से मिल आई हूँ सब्सक्राइब करूंतों से नगल उस्तांतों से क्प्राइब एक यान गृस्टौंग कॉलरे को ओंटत या नगरु semicut मेरे पिता जी को और मेरे दो भाईयों को फ़र्जी मुकदमे में ये नारपारा कि एक मुस्लिम नाम की लड़के सूपिया उसके तरब से ही ये 376 का मुकाद मेरे पिता जी के ओपर लगा दिया है मैं यहां मिलने आई हूँ प्रेक है मैं जैसे जैसे सर मतलब हम लोग प्रतिया मैं से मिलने आया है सर लेकिन सभी भाजपाओं से हमें अन्रोध है कि हमारी मदद किया जाए मैं अपने लड़की को लेकर सर मैं कहां जाओं सब तीन तीन चर चर लोग उननों के साथ ब्लतकर सो अर्यों की जैसार और यह बताईब कि मतलब इस विडियो को लोग भी नहीं कर रहा है लोनात्नीताओं के दबा में सभी लोग कोई सुनेवाई ही नहीं कर रहा है